हेलो एवरीवन, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग देखेंगे छत्तीसगढ़ का जो स्थानीय राजवंश है, क्षेत्रीय राजवंश है, राजर्षितुलय_वंश, उसके बारे में हम लोग देखेंगे। उसके बारे में संपूर्ण जानकारी हम लोग प्राप्त करेंगे। ओके फ्रेंड, राजर्षितुलय_वंश जो है छत्तीसगढ़ का प्रथम क्षेत्रीय राजवंश था आपका राजर्षितुलय_वंश। ओके फ्रेंड, ये छत्तीसगढ़ का स्थानीय राजवंश है। ओके फ्रेंड, क्लियर है। राजर्षितुलय_वंश की बात करें तो कुछ इतिहासकार जो है इस वंश को जो है कलिंग के खारवेल के संबद्ध मानते हैं। तो कलिंग के खारवेल के संबद्ध मानते हैं कुछ इतिहासकार राजर्षितुलय_वंश को। क्लियर है। राज राजर्षितुलय_वंश के बारे में देखें तो कलिंग के खारवेल की जो प्रशस्ति उड़ीसा से प्राप्त हुई है उसमें जो है राजर्षितुलय_वंश लिखा हुआ है। तो राजर्षितुलय_वंश कहाँ लिखा हुआ है? कलिंग के खारवेल की जो प्रशस्ति उड़ीसा से प्राप्त हुई है उसमें जो है राजर्षितुलय_वंश लिखा हुआ है। इससे यह लगता लगता है कि खारवेल जो है इसी वंश से था या फिर रहा होगा। ओके फ्रेंड, शासनकाल की बात करें तो शासनकाल जो है आपका संभवतः एक सौ बयासी या कहीं कहीं लिखा होगा आपका दो सौ बयासी ईस्वी लिखा होगा। ओके फ्रेंड, तो कहीं कहीं एक सौ बयासी लिखा हुआ है और कहीं कहीं जो है दो सौ बयासी लिखा हुआ है। सदी की बात करें तो पाँचवीं या फिर आपका छठवीं शताब्दी। क्लियर है। राजधानी की बात करें तो राजर्षितुलय_वंश की राजधानी क्या थी आपका? आरंग। और आरंग वर्तमान में किस जिले के अंतर्गत आता है? Raipur जिले के अंतर्गत आता है। Raipur जिले के अंतर्गत आता है आपका आरंग। और वर्तमान में जो है आरंग को मंदिरों की नगरी कहा जाता है। ओके फ्रेंड, तो मंदिरों की नगरी कहा जाता है आपका आरंग को। क्लियर। अगला देखें, दक्षिण कौशल के क्षेत्र में जो है इस राजवंश के विषय में कहा गया है कि भीमसेन द्वितीय के आरंग ताम्रपत्र से यह जानकारी मिलती है कि राजर्षितुलय_वंश था। ओके फ्रेंड, तो भीमसेन द्वितीय के आरंग ताम्रपत्र की बात करें तो एक सौ बयासी अर्थात दो सौ बयासी ईस्वी से यह जानकारी मिलती है कि इस वंश की राज, रा, जो आपका राजर्षितुलय_वंश की जानकारी कहाँ से मिलती है तो आरंग ताम्रपत्र से, भीमसेन द्वितीय के आरंग ताम्रपत्र से उसकी जानकारी मिलती है। क्लियर है, यहाँ तक क्लियर है। अगला देखिए, अगला देखें तो जो राजर्षितुलय_वंश था वो जो है आपका सरबपुरी वंश के समकालीन था। क्लियर है फ्रेंड, तो सरबपुरी वंश के समकालीन था आपका राजर्षितुलय_वंश।
मुद्रा की बात करें तो सिंह इसकी मुद्रा थी। ये महत्वपूर्ण है आपका, सिंह इसकी मुद्रा थी। राजर्षितुलय_वंश की मुद्रा क्या थी? सिंह। और समकालीन था आपका राजर्षितुलय_वंश शरभपुरी वंश का। क्लियर है फ्रेंड। अब हम लोग देखेंगे शासकों के एक नाम। यहाँ से आपका छह शासकों की जानकारी मिलती है। ओके फ्रेंड, तो छह शासक हुए आपका सूरा, दूसरा हुआ आपका दायित, पहला सूरा, दूसरा दायित, तीसरा विभीषण, चौथा भीमसेन प्रथम, पांचवा दायित द्वितीय और छठवां जो है भीमसेन द्वितीय। याद रखिएगा कि शासकों के नाम ही पूछता है ज़्यादातर, तो शासकों के ही नाम ही हमको याद करना है ज़्यादातर। तो ज़्यादातर एग्जाम में यही पूछता है कि ये शासकों का जो है, ये शासक जो है आपका किस वंश से संबंधित है। इस टाइप से जोड़ी मिलाओ या फिर आपका डायरेक्ट पूछ दिया जाता है कि ये शासक का, शासकों के नाम दे दिए जाएंगे और ये किस वंश से संबंधित है ये दे दिया जाता है। तो महत्वपूर्ण हो जाता है यही चीज़ें कि शासकों के नाम याद करिए, है ना। तो शासकों के नाम में देखिए, राजर्षितुलय_वंश के शासकों के नाम देखें तो सूरा, दूसरा शासक हुआ आपका दायित, तीसरा शासक हुआ आपका विभीषण, चौथा शासक हुआ आपका भीमसेन प्रथम और पांचवा शासक हुआ आपका भीमसेन सॉरी दायित द्वितीय और छठवां शासक होता है आपका भीमसेन द्वितीय। और भीमसेन द्वितीय ही राजर्षितुलय कुल वंश का अंतिम शासक था। क्लियर है। और पहला शासक था आपका सूरा, और सूरा है ना प्रथम शासक है और इसी राज राजर्षितुलय_वंश को इसी के नाम पर सूरा राजवंश भी कहा जाता है आपका, सूरा राजवंश भी कहा जाता है राजर्षितुलय_वंश का। अन्य नाम क्या है राजर्षितुलय_वंश का? सूरा राजवंश। यहाँ तक क्लियर है। छह शासक याद ही होना चाहिए। क्लियर है फ्रेंड। अगला देखें सूरा के बारे में, तो सूरा के बारे में देखेंगे हम लोग और अंतिम देखेंगे अपन भीमसेन द्वितीय के बारे में। बाकी शासकों का जो उल्लेख है वहाँ बहुत कम है और महत्वपूर्ण नहीं है। ठीक है, तो शासकों के नाम ही महत्वपूर्ण है, बाकी उनकी जानकारी महत्वपूर्ण नहीं है। सूरा और भीमसेन द्वितीय को ही हम लोग देखेंगे। क्लियर है फ्रेंड। अगला देखिए, राजर्षितुलय कुल वंश की बात करें तो सूरा प्रथम शासक था। शासनकाल की बात करें तो 500 ईस्वी से 520 ईस्वी तक। और सूरा जो है पहला शासक था आपका राजर्षितुलय_वंश का, और इसके नाम पर ही इस राजवंश को क्या कहा जाता है? सूरा राजवंश कहा जाता है। ओके फ्रेंड, तो इस वंश की जानकारी कहाँ से मिलती है आपको? इपिग्राफिका इंडिका ताम्रपत्र से जो है इसकी जानकारी मिलती है। किसकी जानकारी? राजर्षितुलय कुल वंश की। राजधानी क्या बनाता है आपका? आरंग। और राजमुद्रा क्या रहता है इसका? सी। ओके फ्रेंड, यहाँ तक क्लियर है। और यह जानकारी जो है आरंग ताम्रपत्र से जो है, यह सब जो जानकारी है वो आरंग ताम्रपत्र से मिलती है। भीमसेन द्वितीय की जो आरंग ताम्रपत्र है वहाँ से जानकारी मिलता है। क्लियर है यहाँ तक? यह भी क्लियर है। अगला देखें भीमसेन द्वितीय, भीमसेन द्वितीय की बात करें तो भीमसेन द्वितीय का जो है शासनकाल रहा था आपका 600 ईस्वी तक। ओके फ्रेंड, भीमसेन द्वितीय का जो है भद्रावतीपुरी के जो शैव धर्म को जब मानने वाले शासक थे उसका क्या था आपका मांडलिक था आपका भीमसेन द्वितीय। क्लियर है फ्रेंड। तो भीमसेन द्वितीय जो है भद्रावतीपुरी के जो शैव मत, मत को मानने वाले थे शासक जो थे उसका क्या था आपका मांडलिक था। और भीमसेन द्वितीय जो है राजर्षितुलय_वंश का अंतिम शासक है। ओके फ्रेंड, अगला देखिए भीमसेन द्वितीय के आरंग ताम्रपत्र गुप्त संवत की बात करें तो कहीं कहीं लिखा होगा आपका एक सौ बयासी या कहीं कहीं लिखा होगा दो सौ बयासी। से जानकारी मिलती है कि भीमसेन द्वितीय के एक भीमसेन द्वितीय ने जो है एक ताम्रपत्र स्वर्ण नदी से जारी किया था। तो स्वर्ण नदी से जारी किया था भीमसेन द्वितीय ने एक ताम्रपत्र को, और इस वंश के शासक जो है गुप्तों की अधीनता को स्वीकार करते थे। तो राजर्षितुलय_वंश के जो शासक थे वो गुप्तों की अधीनता को स्वीकार करते थे, जबकि समकालीन किसके थे? सरबपुरी वंश के समकालीन थे। ओके फ्रेंड, और भीमसेन द्वितीय ने जो है खुद के लेख खुदवाता है। तो खुद के लेख कौन खुदवाता है आपका? भीमसेन द्वितीय। यही महत्वपूर्ण था दोनों शासकों के बारे में, सूरा और भीमसेन द्वितीय, ये दोनों महत्वपूर्ण हैं। ओके फ्रेंड, और छह शासक हैं उनको महत्वपूर्ण है, याद करना ही होगा। छह शासक तो ऐसे ही याद हो जाता है यार, सूरा, दायित, विभीषण, भीमसेन फर्स्ट, दायित द्वितीय और भीमसेन द्वितीय। और उसमें महत्वपूर्ण हो जाता है आपका सूरा जो प्रथम शासक है, और अंतिम शासक है आपका भीमसेन द्वितीय। ओके फ्रेंड, तो भीमसेन द्वितीय जो है एक ताम्रपत्र जो है स्वर्ण नदी से, स्वर्ण नदी से जारी करता है और गुप्तों की अधीनता को स्वीकार करते थे, है ना। इस राजवंश के थे जो राजर्षितुलय_वंश के जो शासक थे वो गुप्तों की अधीनता को स्वीकार करते थे, जबकि समकालीन थे सरबपुरी वंश के। और भीमसेन द्वितीय ने जो है खुद के लेख खुदवाता है। यही जानकारी जानना था और यही जो है महत्वपूर्ण हो जाता है राजर्षितुलय_वंश के बारे में। ओके फ्रेंड, तो आज के लिए बस इतना ही। आप सभी हम मेरे यूट्यूब चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा, जो नए फ्रेंड देख रहे हैं वो ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक मेरे वीडियो को शेयर कीजिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर धन्यवाद। ओके फ्रेंड, जय हिंद, जय छत्तीसगढ़।